तो आपका स्वागत है मेरे चैनल कुमार फूड़ेटिंग चो में आज मैं आपकी सामने लेके हैं आपने नई फूड के साथ नई वीडियो के साथ तो आई आपको दिखाते हैं तो आप ही देख सकते हैं इये ब्रीकफास्ट है और यह देख सकते हैं यह ब्रेट स्लाइस लिएक दो मौने अचल्पा उन्रेट अलू भी मिर्च है प्याज है नॉमलेट बनाते है वैसे ही बनता है तोड़ा सा आलू बहुत और यह कापी ही हेल्दी होता है और चाय है और यह हमारी सोस है तो आये start करते हैं फिर तो आई स्टार्ट करते हैं और जैसे नॉर्मली हम जैसे ओमलेट बनाते हैं और ब्रेड काते हैं उससे खाते खाते बोर हो गए था तो इसलिए मैंने इस तरीके से बनाया है यह ओमलेट और मैं इसका लिंक डाल दूंगा अगर आप भी बनाना चाहें थोड़ा अलग है तो आप भी बना सकते हैं इसका लिंक डाल दूगा डिस्कुशीन बें वहां से आप कर सकते हैं और प्लस आप सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइकन को प्रेस करें ताकि मेरी जो भी वीडियो के नोटिफिरीशन आपके पास आए कि आप इस चाहिए और नॉर्मिल एकर आप चाहें तो ब्रैट ना रहाना चाहें तो ब्रैट को खटा करके सिर्फ आमनीट जाए तो आमनीट भी खादते हैं कि देखी इसके इन दर ओमलेट है इसके आइससाथ हमने जो आलू डाला है इससे हमें कार्ब भी मिल जा रहा है एज अन्डे से में प्रोटीन भी मिल जा रहा है तो इक टैब से प्रॉपर मील हो जा़ाज़ेगा हमारा रेट पास करें तो आप चैदर ब्रैट हटागर की इसको भी था सकते हैं कि इसको इसकी इसको सकते हैं पसका हुआ है आप देख सकते हैं जैसे नीचे के पूरी लेयर थी आलू मी थी पटेंटो स्लाइस करके हमने लगाए दे आप गजब होगा है आप अजब लोग करेंटो स्लाइब लोग में आप अपर इच्छा टेश आजब देखा है, हैं और वह इप चना है, जर है जर है, झाल नह जंगा है, झाल थम्हास कर नहा है, झाल जैसे दोस्तों देख सकते हैं यह रजोपी मैंने मेल लिया था बेग पार्च को ने सारे सारे खाता मुल चुग है काफी अच्छा था काफी टेस्टी था जो नॉमलेट बनाते हैं उससे डिफरेंट आपको में सब्सक्राइब करें तक जो नीचे बैल आइकन बनाता है उसको जरूर प्रेस करें ताकि जोब मेरी वीडियो होती है उसकी नोटिफिकेशन आपके बास सबसे पहले आए एंड वीडियो को लाइक करें शेयर करें जो भी आप कमेंट करना चाहते हैं कुछ नहीं वीडियो चाहते हैं वह आप मेंचे कमेंट कर सकते हैं और अबनी वीडियो तक के लिए आप सभी बहुत धन्यवाद होचते हैं